Hello guys, welcome back to our channel jobs wale bhaiya। बहुत ही शानदार वैकेंसी है आपको यहाँ पे दिख रही होगी और ये बहालियाँ जो भी हैं फ्रेंड्स ये जल्दी हो जाएंगी, मतलब जिनको जल्दी आवश्यकता है नौकरी की तो वो लोग अप्लाई करें और जो लोग परमानेंट जॉब की तैयारी कर रहे होंगे वो अपने तैयारी में लगे रहें। आपको पता है कि गलत सजेशन हम नहीं देते हैं और जो भी जॉब वैकेंसी आती है आपको डेली अपडेट हमारे चैनल पर जरूर मिल जाता है। हमारे टेलीग्राम ग्रुप में भी जरूर जुड़ जाइएगा अगर आपको ये सारा नोटिफिकेशन समय पर चाहिए तो, ठीक है। और नीचे चैनल का लिंक भी है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहली चीज़ जो फ्रेंड्स आपको उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक है ये, तो यहाँ पे जो जिस डिस्ट्रिक्ट में आपकी जॉब निकली हुई है वो है पटना, भागलपुर, मुजफ्फरपुर, गया, पूर्णिया, छपरा, बेगूसराय और आ, क्या है आपको ये बहु छपरा, छावनी चौक, ये बेतिया के अंदर, ठीक है, बानू छापर में निकला हुआ है, ठीक है। और उसके बाद मोतिहारी में बरियारपुर के अंदर निकला हुआ है। तो कौन से कौन से डिस्ट्रिक्ट हो गए? पटना, भागलपुर, मुजफ्फरपुर, गया, पूर्णिया, छपरा, बेगूसराय, बेतिया और मोतिहारी के अंदर आपको वैकेंसी निकली है। यानी कि ऑलमोस्ट अच्छे अच्छे जो भी टाउन है, और ऐसा नहीं है कि वहीं के लोग अप्लाई करेंगे, सारी इन्फॉर्मेशन आपको वीडियो में मिल जाएगी। उससे पहले फ्रेंड्स कुछ स्टूडेंट का क्वेरी था कि यूपी पुलिस के बारे में थोड़ा सा कुछ गाइड बताएँ कि क्या हम लोग तैयारी करनी चाहिए, तो वो आपको दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स आपके स्क्रीन पर जैसा दिख रहा है कि यहाँ पे Uttar Pradesh Police Constable महिला और पुरुष के लिए जो भर्ती निकाली गई थी उसके लिए फ्रेंड्स एक परफेक्ट बुक यहाँ पे चक्षु प्रकाशन के द्वारा लॉन्च किया गया है। फ्रेंड्स ये प्रकाशन सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की अच्छी किताबें एकदम समय पे और एकदम सटीक बिना एरर के यहाँ पे निकालने की कोशिश कर रही है। और ऐसे में आप लोग की भी तैयारी एकदम अच्छी हो जाए तो आप लोग ज़रूर ये एक पुस्तक खरीदें। दोनों पुस्तक का फ्रेंड्स आपका लिंक मैंने अमेजन और जो फ्लिपकार्ट का लिंक है वो मैंने डाल दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप लोग खरीद सकते हैं। अगर आप लोग ऑनलाइन ख़रीदना नहीं चाहते हैं तो अपने अपने नज़दीकी जो भी यहाँ पे दुकानदार हैं उनसे संपर्क करके आप लोग खरीद सकते हैं, ठीक है। तो जाके अभी खरीदें। यहाँ पर आपको अवेलेबल कराए गए हैं फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं जैसा कि कि तीन हज़ार से ज़्यादा यहाँ पे वस्तुनिष्ठ प्रश्न के साथ आपको ये अवेलेबल कराया गया है। साथ में फ्रेंड्स आप यहाँ पे देखते हैं पाँच सॉल्व पेपर भी है, पहला पुस्तक की बात कर रहे हैं यहाँ पे तो इसके अंदर। और दूसरी पुस्तक में फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आठ सॉल्व पेपर, पच्चीस हज़ार से पच्चीस सौ से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न और दस Practice Set अवेलेबल है। और दोनों में फ्रेंड्स आपको नवीनतम पाठ्यक्रम मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग अगर अच्छे से मन से तैयारी करना चाहते हैं तो ज़रूर आप जाइए और नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है या फिर अपने नज़दीकी दुकान से इसको खरीद लीजिए, ठीक है। चलिए चलते हैं फ्रेंड्स बैक टू वैकेंसी। तो फ्रेंड्स आप लोगों को बता दें यहाँ पे कौन सी कौन सी पोस्ट की वैकेंसी निकाली गई है। तो माइक्रो फाइनेंस बैंक है यहाँ पे, आपको ये समझिए कि लघु जो बैंक होता है जो बहुत सारे फंड वगैरह रिलीज़ करता है और मतलब स्वयं सहायता समूह वगैरह जो भी होता है उसको भी देख रेख करता है। यहाँ पे अच्छा मतलब ये उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक का तो मेरे ख्याल से सभी लोगों ने नाम सुना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये गवर्नमेंट जॉब नहीं है, अपने मन से थोड़ा सा निकाल लीजिएगा, ये सरकारी नौकरी नहीं है, एक प्राइवेट बैंक है और ए शेड्यूल कॉमर्शियल बैंक, मतलब कि अगर यहाँ पे आप जॉब करते हैं तो ठीक ठाक सैलरी मिल जाएगी, वो आपको यहाँ पे जिक्र नहीं किया हुआ है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ आपको मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे कि यहाँ पे अगर आप अप्लाई करेंगे तो हो सकता है कि आपको कहीं किसी दलाल का कॉल आ जाए और वो पैसे की मांग करने लगे कि हाँ मैं आपका इसमें करवा दूंगा, तो बिल्कुल आप लोग इस चक्कर में मत पड़िएगा, ठीक है। क्योंकि अक्सर इस चक्कर में मतलब करोड़ों रुपए लोगों के यहाँ पे फंसे हैं। बहुत लोगों का मेल आता है मुझे कि यहाँ पे पैसा फंस गया। तो फ्रेंड्स मैं कुछ कर तो नहीं सकता, बस मैं आप लोग को सतर्क कर सकता हूँ कि आगे से किन्हीं का पैसा वैसा ना फंसे इसमें, ठीक है। वैकेंसी निकाली गई है, जेन्युइन वैकेंसी है, जेन्युइन तरीके से आप लोग जाइए और क्या करना है वो सारी चीज़ें समझते हैं। चलिए सबसे पहला पोस्ट यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स आपके स्क्रीन पे, यहाँ पे ट्रेनी क्रेडिट ऑफिसर, चलिए ये वाला ट्रेनिंग क्रेडिट ऑफिसर TCO, 28 वर्ष कम से कम आपकी उम्र अधिक से अधिकतम होनी चाहिए। और यहाँ पे आपका शैक्षणिक योग्यता फ्रेंड देखिए 12वीं पास स्नातक होना चाहिए कम से कम, तब आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और अनुभव आपको यहाँ पे कोई आवश्यकता नहीं है, लिखा हुआ है फ्रेशर लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पोस्ट है friends training customer service officer TCSO, तो यहाँ पे भी आपकी स्नातक मांगी गई है। देखिए पहला जो पोस्ट है फ्रेंड्स यहाँ पे अच्छी चीज़ है कि ट्वेल्व वाले और स्नातक वाले दोनों अप्लाई कर सकते हैं। और जो दूसरा पोस्ट है फ्रेंड्स इसमें केवल स्नातक मांगा गया है, फ्रेशर मतलब कोई एक्सपीरियंस की आवश्यकता नहीं है। तीसरा फ्रेंड्स पोस्ट है क्रेडिट ऑफिसर, यहाँ पे बत्तीस साल तक की उम्र है, वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे भी केवल ट्वेल्व क्लास पास वाले अप्लाई कर सकते हैं, जिनको कम से कम छः महीने का एक्सपीरियंस होगा इस लाइन में, ठीक है। अगर आपकी जान पहचान है यहाँ पे किसी भी डिपार्टमेंट में, अगर कोई काम करता है इसके उत्कर्ष में, तो उससे आप संपर्क करके ये अपना बनवा सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट पोस्ट है यहाँ पे रिलेशनशिप ऑफिसर का बत्तीस साल यहाँ पे उम्र मांगा गया है, स्नातक अगर आपको यहाँ पे चाहिए। और बिजनेस लोन में सेल्स का दो वर्ष से ज़्यादा का अनुभव होना चाहिए। अगर आप लोन वोन फाइनेंस कराते हैं किसी भी प्राइवेट कंपनी का, उसमें दो साल का अगर अनुभव है तो आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन साथ में यहाँ पे ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए किसी भी सब्जेक्ट से। नेक्स्ट पोस्ट है फ्रेंड्स यहाँ पे असिस्टेंट ब्रांच मैनेजर या फिर ब्रांच मैनेजर, यहाँ पे भी चौंतीस वर्ष उम्र रखा गया है और बारहवीं पास या स्नातक यहाँ पे आपको होना चाहिए, दोनों में से कोई भी, लेकिन यहाँ पे एक्सपीरियंस चार साल का होना चाहिए, ये है, ठीक है। बाकी फ्रेंड्स आपको एड्रेस लिखा हुआ है कि पटना में कौन सा एड्रेस पे यहाँ पे है, भागलपुर में कौन सा एड्रेस है, मुजफ्फरपुर में कौन सा एड्रेस है। और अच्छी चीज़ ये है फ्रेंड्स कि ये डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका टेलीग्राम ग्रुप में, सॉरी डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक नहीं आपको मिलेगा, टेलीग्राम चैनल पे आप ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करके इसको अच्छे से पढ़ के उस एड्रेस पे जा सकते हैं। तो मुजफ्फरपुर, गया, पूर्णिया, छपरा, बेगूसराय, बेतिया और मोतिहारी है यहाँ पे, ठीक है। सबका एड्रेस मिला हुआ है। बेतिया और मोतिहारी का जो फ्रेंड्स वो है, दोनों एड्रेस सेम दिया हुआ है, बानू छापर बेतिया के अंदर ही यहाँ पे होने वाला है। और आगे देखते हैं फ्रेंड्स क्या क्या ज़रूरत है। तो यहाँ पे आपको ज़रूरत है रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स में क्या क्या चाहिए, अपडेटेड सीवी। सीवी का मतलब होता है फ्रेंड्स करिकुलम बिताते, यानी कि आपका जो भी आपने पढ़ा है शुरू से लेकर जहाँ भी एक्सपीरियंस है, जो भी आपका नॉलेज है, एक सुंदर सा आपका होना चाहिए। रिज्यूमे से थोड़ा अलग होता है, रिज्यूमे आपका एक पेज में ही काम चल जाता है, लेकिन ये करिकुलम बिताते पूरा डिटेल्ड होना चाहिए क्या कैसे आपने करा है, ताकि अच्छे से आप अपने आप को रिप्रेजेंट कर पाएँ एक पेपर के माध्यम से अगले पर्सन तक, ठीक है। दूसरा चीज़ है फ्रेंड्स, एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो चाहिए, आधार कार्ड चाहिए और पैन कार्ड चाहिए और तीन महीने का salary slips for experience candidate. अगर आप पहले से काम कर रहे थे कहीं पे तो तीन साल का, तीन मंथ का आपका एक्सपीरियंस का पेमेंट का जो स्लिप होगा वो उनको चाहिए, लेकिन फ्रेशर कैंडिडेट को ये सब कुछ नहीं चाहिए, ठीक है। तो आप अप्लाई कर सकते हैं।
और आप लोग को माइक्रो फाइनेंस में कार्य करने हेतु कर्मठ कर्मियों की भर्ती दिनांक 25 दिसंबर को ये नोटिस जारी किया गया है। और आप लोग अगर जल्द से जल्द यहाँ पे जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे कोई डेट मेंशन नहीं करा हुआ है, तो हो सकता है कि आप लोग का यहाँ पे सिलेक्शन हो जाए। तो देखिए, आप, आपके काम की चीज़ नहीं होगी तो आप लोग शेयर करिएगा, ज़रूर शेयर करिएगा ताकि किसी का भला हो जाए, ठीक है। ऐसा मत सोचिएगा कि मेरे काम का नहीं है, मुझे यहाँ पे काम नहीं करना है तो मैं यहाँ पे अप्लाई नहीं करूँगा। किसी ना किसी का भला हो जाए फ्रेंड्स। वीडियो अच्छी लगी होगी, हमारा हेल्प करने का तरीका आपको अच्छा लगता है तो एक लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा पहली बार है चैनल पे तो। और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए फ्रेंड्स धन्यवाद।